निकलने की कोशिशों में हैं। उनमें सचिन पायलट अपनी यात्रा निकाल रही है, कांग्रेस हाथ से हाथ जोड़ने की बात कर रही है, बीजेपी ने एक यात्रा अभी पूरी की है और हनुमान बेनिवाल भी एक्टिव हुए हैं। यही नहीं, किरोड़ी मीणा ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी यही नहीं kirodilal meena ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी प्रभावी उपस्थिति दर्ज कराई है। तो सारे मुद्दों पर बात करने के लिए विवेक जी हमारे साथ हैं। विवेक जी, बताएं rajasthan में जो राजनीतिक स्थितियां हैं फिलहाल इस कंटेक्स्ट में आप कैसे देखते हैं कि किस और मौजूदा परिस्थितियां जा रही हैं?
देखिए, मकर संक्रांति के ठीक बाद अगर आप देखें तो कांग्रेस, बीजेपी, आरएलपी सभी पार्टियां एक्टिव हो गई हैं और हम ये भी कह सकते हैं सभी नेता भी एक्टिव हो गए हैं।
जी।
सचिन पायलट ने जहां 16 तारीख से लगातार अपने rajasthan के दौरे अनाउंस कर दिए हैं, 16 को वो परबतसर से शुरुआत कर रहे हैं, फिर 17, 18, 19 करते हुए 20 को वो jaipur वापस आएंगे और इस दौरान वो rajasthan के 3-4 संभाग घूम चुके होंगे।
जी। कवर करेंगे।
बात करें हनुमान बेनिवाल की, आज उन्होंने अपनी आपातकालीन प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक बुलाई और बैठक के बाद तुरंत ऐलान कर दिया कि वो भी अब प्रदेश की यात्रा पे निकल रहे हैं और 17, 18, 19 के उनके भी कार्यक्रम तय हो चुके हैं।
जी बिल्कुल। जी।
और 19 को वो बाड़मेर भी पहुंच रहे हैं, जहां वो एक बड़ा आंदोलन खड़ा करने की बात कर रहे हैं।
बड़ा रैला, रैली करेंगे।
kirodilal meena की बात करें तो उन्होंने भी अपनी उपस्थिति, हालांकि वो भाजपा प्रदेश मुख्यालय में नहीं करे प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो निजी अपने स्तर पे कर रहे हैं, तो उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो पेपर लीक का मामला है उसको उठाया है।
निजी जी।
फिर अगर हम बात करें भाजपा की, तो भाजपा अभी तैयारी में लगी हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो भीलवाड़ा में रैली होने वाली है आसिंद में, वो कोई छोटी मोटी नहीं है, क्योंकि भगवान देवनारायण जो गुर्जर समाज के आराध्य देव हैं, उनकी जो जयंती है उसको ऊपर एक कार्यक्रम आयोजित हो रहा है, उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं, तो बीजेपी उसको लेके सक्रिय है।
जी जी। जी।
तो हर दल, हर नेता अब एक ये जो मकर संक्रांति है उसके बाद एक्टिव हो चुके हैं।
जी।
रही बात सरकार की, तो सरकार भी अपने स्तर पे जरूर एक्टिव है। सरकार ने भी अभी मुख्यमंत्री जी ने जो मंत्रियों के दौरे फाइनल कर दिए हैं कि उनको 17, 18 अपने प्रभार वाले जिलों में रहना है, 19, 20 हर जिले में वो जो हाथ से हाथ जोड़ो वाला कार्यक्रम है कांग्रेस का, उसको लेके भी जो कार्यक्रम है वहाँ पे अनाउंस।
जी।